Welcome back to JkBose Foundation classes. मेरा नाम है ताहिर और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे class 6 English chapter number, basically ये चैप्टर नंबर 8 के साथ एक पोएम अटैच है जिसका पोएम का नाम है Vocation. आज इस चैप्टर के बारे में और इस पोएम के बारे में हम बात करेंगे और इससे पहले के सारे चैप्टर ऑलरेडी हमारी क्लास इंग्लिश की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे। आपको क्या काम करना है, अगर आप ये वाला वीडियो देख रहे हैं तो सी मोर का ऑप्शन नीचे आएगा। जैसे आप सी मोर को प्रेस करेंगे तो वहाँ आपको नीचे सारी प्लेलिस्ट जो है वीडियो की डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगी, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ से सारी चीज़ें देख सकते हैं। अगर आपने क्लास कश्मीरी का कोई भी चैप्टर देखना हो तो वो भी आप हमारी प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। अगर उर्दू का कोई चैप्टर देखना है तो वो भी देख सकते हैं। आने वाले टाइम में हम कोशिश करेंगे कि आपको साइंस जो है विद प्रैक्टिकल्स हर कोई कॉन्सेप्ट जो है वो समझाएं और उसके लिए भी प्रिपरेशन जो है वो लगातार जारी है और साथ साथ में वीडियोस जो है वो बन रहे हैं। तो एक बार, अ, जैसे ही, अ, स्टार्ट हो जाता है सारी चीज़ें तो वो भी आप तक पहुंचेगा। तो चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि फ्यूचर में बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें आपको चैनल से मिलने वाली। चलिए करते हैं आज के इस वीडियो की शुरुआत और करते हैं पोएम जिसका नाम है Vocation. तो सबसे पहले हम यहाँ पे अगर इसकी बात करें तो Vocation का यहाँ पे जो बेसिक मीनिंग है, Vocation का मतलब है एनी प्रोफेशन हो, ठीक है, यानी कि कोई भी काम, चाहे वो डॉक्टर बनना हो या कोई भी काम करना हो, तो ये वाला वो Vocation है, ठीक है। दूसरा एक Vocation का वर्ड आपको पता ही होगा कि वो होता है B A C A T I O N। तो ये बेसिकली एक फिक्स्ड हॉलीडे कहलाती है। तो इसका मतलब हॉलीडे होता है जब V A C A T I O N हो तो वेकेशन कहलाती है। बट Vocation जो है ये एक प्रोफेशन होता है, चाहे जिसे आप पसंद करते हो या जिसे जैसे प्रोफेशन जो है आप लाइक करते हो, तो उसके अकॉर्डिंगली ये सारी चीज़ें जो है वो चलती हैं। तो चलिए आप आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या है ये पोएम और किसके बारे में है और क्या-क्या चीज़ें इस पोएम में हमें जो है वो सीखने को मिलेंगी, ठीक है। तो अगर हम बात करें इस, अ, पोएम के बारे में तो सबसे पहले हमारे पास जो बिफोर you read का कॉन्सेप्ट है कि क्या हमें ये चीज़ें हैं वो सीखनी है। On your way to school or market you see many people at work. जब भी हम स्कूल जाते हैं या हम मार्केट निकलते हैं तो हम बहुत सारे लोगों को डिफरेंट काम, कोई हमें केले बेचता हुआ मिल जाता है, कोई हमें, आ, शू पॉलिश करने वाला मिल जाता है, इस तरह से डिफरेंट तरह के काम करने वाले प्रोफेशंस को हम रास्ते में देखते हैं। कोई लोहा पीट रहा है, कोई डिफरेंट तरह के जो लोग काम कर रहे हैं हमें मार्केट में दिखते हैं। सबसे पहले in pairs discuss what you have notice. आप पेयर्स में भी अपने दोस्त या अपने साथी के साथ मिलकर डिस्कस कर सकते हैं कि आपने क्या नोटिस किया इन सब लोगों को देख के। दूसरी बात, then read this poem, और उसके बाद ये रीड, रीड करोगे इस पोएम को अपने पार्टनर के साथ। तो फिलहाल आप मेरे पार्टनर हो और हम पार्टनर बन के इसको समझने की कोशिश करेंगे।
तो बेसिकली इस पोएम में हमें ये चीज़ बताई जा रही है कि प्रोफेशन क्या होता है। क्या जब आप कभी क्लास में होते हैं तो आपको लगता है कि बहुत सारे रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो करना पड़ता है। सुबह टाइम से स्कूल आना, टाइम से स्कूल के जाना, टाइम से असाइनमेंट सबमिट करना, टाइम से होमवर्क करना। तो ये सारी चीज़ें कभी कभी ऐसा लगता है कि क्यों हम आ गए यहाँ पे, इससे बेहतर है हम कोई और काम कर लेते जहाँ कोई पूछने वाला ना होता, हम अपने प्रोफेशन से अपने ही अकॉर्डिंग अपनी टाइमिंग बिंदास लाइफ जीते। हाँ, ऐसी लाइफ हम जी सकते हैं अगर हम जो एक डिसिप्लिन लाइफ को गुजार के फिर वहाँ पहुँचते हैं तब, यानी कि क्लासेस में हमें ये सारे रेगुलेशंस को फॉलो करना पड़ेगा, इन सारे रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो करना पड़ेगा, तब जाके हम अपनी मर्ज़ी की लाइफ एट द एंड जी सकते हैं। लेकिन अगर हम कभी कभार अपनी लाइफ में कुछ ऐसे रूल्स और रेगुलेशंस खुद से बना रहते हैं, चलो आज होमवर्क नहीं करता हूँ, ठीक है, भले ही सुबह डांट पड़ेगी, कुछ भी होगा, लेकिन ये एक बुरी आदत है। और हमेशा से डिसिप्लिन रहना और आगे बढ़ना अगर आप चाहते हो तो लाइफ में बहुत रेगुलर, पंक्चुअल रहना और डिसिप्लिन रहना बहुत ज़रूरी है। तो ऐसे ही एक बच्चे की कहानी है या बच्चे की फीलिंग्स हैं जो कि इस पोएम को मैं नोट्स करे जा रही हैं। जब वो स्कूल जाता है तो क्या फीलिंग उसके मन में होती है, वही सारी चीज़ें हम पढ़ने की कोशिश करेंगे। When the gong sounds 10 in the morning and I walk to school by a lane. Gong यहाँ पे एक वर्ड आया हुआ है, जब ये सुबह की वो मॉर्निंग में बजने वाली वो बेल, यानी कि जब वो सुबह से उसकी आवाज़ आती है, वो टाउन सी आवाज़ जो है वो कानों में पड़ती है। और देखो इंसान का नेचर भी क्या है कि सुबह जब हम स्कूल जाते हैं, स्कूल के स्टार्टिंग वाला जो बेल बजता है वो बड़ा ही भयानक लगता है, बड़ा ही बुरा लगता है। लेकिन यही बेल जब आखिरी क्लास के लिए बजता है या छुट्टी के टाइम के लिए बजता है तो बड़ा ही प्यारा लगता है। एंड वी से ओके डन, ये बहुत मज़ेदार है और अब हम छुट्टी में घर जाएँ। ये एक्चुअली हमारी परसेप्शन है कि सेम चीज़ जो सुबह के टाइम में बड़ी बुरी लगती है जब हम आप बोरिंग डे स्टार्ट हो गया, ठीक है, और जब शाम को यही वाली बेल, सेम साउंड वाली बेल कितनी प्यारी लगती है कि अब हमने अब छुट्टी आज़ाद घर जाने वाला है, ठीक है। तो when the gong sounds ten in the morning, जैसे ही वो टेन इन द मॉर्निंग में जो क्लॉक का जो साउंड होता है या जो गोंग का वो साउंड होता है, तो and I walk to school by our lane, और मैं निकलता हूँ स्कूल अपनी लेन या अपनी एरिया से, अपनी स्ट्रीट से गुजरते हुए स्कूल के लिए जाता हूँ। Every day I meet the hawker cry, crying bangles, crystal bangles. तो ये कहता है कि मैं हमेशा से एक चूड़ियाँ बेचने वाले को देखता हूँ। हाकर यहाँ से कोई सौदा बेचने वाले के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन यहाँ ये स्पेशली बैंगल्स सेलर के लिए यूज़ हुआ है, जो कि चिल्ला रहा होता है, बैंगल्स आइए बैंगल्स ले लो, कौन से वाले, क्रिस्टल बैंगल्स ले लो, ठीक है।
There is nothing to hurry him and there is no. यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करता है बच्चा कि इसको किसी चीज़ की जल्दी नहीं होती, ये अपनी वो रेडी पे बैंगल्स लगा के बड़े आराम से जा रहा होता है, इसे कोई टाइम की कोई चिंता नहीं होती कि मुझे कौन सा टाइम कब मिलेगा, ये सारी चीज़ें हैं। There is nothing to hurry, कोई भी चीज़ उसे जल्दबाजी करने के लिए मजबूर नहीं करती है, वो अपने बिंदास लाइफ जी रहा है, बड़ी मस्त। ये एक पॉइंट ऑफ व्यू है और एट द एंड मैं आपको बताऊंगा इसी चीज़ का दूसरा point of view. There is no road he must take, no place he must go, no time when he must come home. उसके लिए कोई रोड नहीं है, वो जिस गली में जाए उसकी मर्जी है, जहाँ जाना चाहे वो जा सकता है। दूसरी बात, no place he must go, no road he must take, जहाँ उसका मन जा रहा है वो वहाँ जाएगा। नो टाइम, उसके लिए कोई टाइम नहीं है, चार बजे या पाँच बजे या सात बजे घर आना, बिल्कुल नहीं, उसकी जब मर्जी होगी वो घर आ सकता है। He must, I wish I were I were a hawker spending my day. आपने जनरली देखा होगा जब भी आ, हम I wish या ऐसी कोई भी सेंटेंस यूज़ करते हैं तो यहाँ I was use होना चाहिए था, लेकिन इंग्लिश में अगर जब भी हम कोई विश या कोई चाहत रखते हैं या कोई भी विश लिखते हैं तो उसको हम वर से डिनोट करते हैं, तो इसीलिए यहाँ पे वाज नहीं लग रहा है। I wish I were a hawker spending my day in the road crying bangles, crystal bangles. अब ये स्कूल के जाते हुए बच्चा कह रहा है कि ये जो हॉकर है, ये जो बैंगल सेलर है, इसको कभी किसी टाइम की चिंता नहीं है, ना इसको कभी किसी पार्टिकुलर घर में जाना है, जैसे हमें स्कूल पढ़ने के लिए एक पार्टिकुलर बिल्डिंग में जाना पड़ता है। तो ये कह रहा है कि कितनी बिंदास लाइफ है इसकी, कोई इसे पूछने वाला नहीं है। I wish, मैं चाहता हूँ कि क्या अगर मैं एक बैंगल सेलर होता। दूसरी बात, और मैं रोज़ भर क्राई करता रहता बैंगल्स, क्रिस्टल बैंगल्स, ठीक, और मैं ये चिल्लाता रहता बैंगल्स ले लो, क्रिस्टल बैंगल्स ले लो। When at four in the afternoon I come back from the school. अब क्या होता है, अब जब ये चार बजे स्कूल वापस आता है, जब स्कूल का दिन ख़त्म हो चुका है और ये वापस अपने घर जा रहा है, तो एक्चुअल में क्या है, अगर हम यहाँ पे एक चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे तो आगे बढ़ते हैं। जब चार बजे ये वापस आता है, I can see through the gate of that house the gardener digging the ground. मैं क्या काम करता हूँ कि मैं जैसे किसी घर के सामने से गुजरते हुए किसी गार्डन में किसी गार्डनर को काम करते हुए ये नोटिस करता है। गार्डनर वो होता है जो गाँव मतलब खुदाई करता है, जिसे हम कहते हैं फूलों को पानी देना या पौधों को पानी देने का काम, तो ये गार्डनर का काम होता है। तो ये वही किसी गार्डनर को देखता है तो ये सोचता है, अब ये क्या नोटिस करता है, he does what he likes with his spade. ये जो बेलचा इसके हाथ में लिया हुआ है ना, ये इससे जो मर्जी है वो कर सकता है, इसे कोई रोकथाम करने वाला नहीं है। He soils his clothes, वो अपने पूरे ही पूरे क्लॉथ्स को मिट्टी से भर देता है, ठीक है, ये चाइल्ड की परसेप्शन है, उसकी सोच है। विद डस्ट, वो कहता है कि ये पूरे अपने क्लोथ्स को डस्ट के साथ गंदा करे हुए है। Nobody takes him to the task, ठीक है, कोई भी इसके लिए कोई चीज़ नहीं है, कोई पर्टिकुलर टास्क नहीं है। If he gets baked in the sun or gets wet, मतलब है इसका कि अगर इसके लिए कोई प्रॉपर इशू नहीं है, भले ही क्यों ना वो पूरे सन में भीग रहा हो और पूरे पसीने से उसके कपड़े भी भीग रहे हो, ये चाइल्ड सोच रहा है, लेकिन चाइल्ड को ये नहीं पता कि इन लोगों की जॉब जो है बड़ी ही टफ होती है। ठीक है, I wish I were a gardener digging away at the garden with nobody to stop me from digging. तो ये समझता है कि मैं एक गार्डनर होना चाहूँगा, कोई मुझे रोके ना, मैं जो मर्ज़ी अपने स्पेड के साथ करूँ, जिस तरह से मर्ज़ी डिग करूँ, अपने कपड़ों पे पूरी मिट्टी डाल दूँ, पूरे पसीने आए हुए, और मुझे कोई रोकने वाला ना हो। ठीक है। Just as it gets dark in the evening and my mother sends me to bed, जैसे ही इवनिंग हो जाती है और मेरी माँ मुझे कहती है चलो सो जाओ, नौ बज गए, सुबह स्कूल जाना है। ठीक है, यह हर एक बच्चे के लिए होता है। और ये कहते हैं कि मेरे साथ भी तो वैसा ही होता है, जैसे ही मुझे मम्मा कहती है चलो अब डार्क हो गया, अब इवनिंग हो गई, चलो खाना वाना खा लो and then go to sleep. I can see through my open window, मैं अपनी ओपन विंडो का थोड़ा सा पर्दा हटाता हूँ, मैं विंडो से बाहर देखता हूँ। मैं क्या देखता हूँ? Watchman walking up and down. Watchman घर के बगल में इधर से लेकर उधर जो है वो जा रहा है। अब ये यहाँ तो यही चाहे है ना कि ये गार्डनर होना चलेगा। ठीक है, ये एक watchman. The lane is dark, ये पूरी जो गली है जहाँ से ये गुजर रहा है पूरी की पूरी डार्क हो चुकी है, पूरी अंधेरा है। And lonely and the street lamp stand like a giant with one red eye in its heart. अभी जो लैंप्स जल रहे हैं जो ऊपर लगे होते हैं आपके स्ट्रीट्स में या लैंड में जो ऊपर, ये जैसे जहर की तरह एक आ, दिख रहे हैं हमें, एक देव की तरह जैसे चमक रहे हो। ठीक है, और इसी बीच ये अकेला जो आ, हमारा वॉचमैन है वो घूम रहा है। The watchman swing, swings, swings his lantern and walks with his shadow. तो एक्चुअली में क्या कह रहा है कि उसके पास जो वॉचमैन के पास वो लैंटर्न है ना, वो लेके वो इस स्ट्रीट को आगे और कभी पीछे जो है चल रहा है, उसका साया भी बढ़ रहा है। And never once goes to the bed in his life, कभी सोता नहीं है, उसकी मर्जी है पूरी रात वो जागता है और इन्जॉय कर रहा है। बच्चा क्या समझ रहा है? इन्जॉय कर रहा है। I wish I were a watchman, मैं चाहता हूँ कि मैं अगर एक वॉचमैन बन जाऊँ। Walking the street all night chasing the shadows with my lantern, पूरी स्ट्रीट को पूरे रात भर जागना और चेज करना अपने ही शेडोज़ को पूरी रात भर। एक्चुअली यहाँ पे एक चीज़ समझने के लायक है और वो ये है कि बच्चे को ये चीज़ पता नहीं होती कि चाहे हम एक बैंगल सेलर की बात करें, अगर वो पैसे नहीं कमाएगा तो शाम को उसके बच्चे बच्चों की वो शाम जो है वो भूखी चली जाएगी, वो भूखे रह जाएंगे। कितनी टफेस्ट लाइफ होती है, वो धूप में खड़ा रहता है, उसका घर जाने का टाइम फिक्स नहीं होता। आई बात समझ? वो हर एक घर के सामने से घूम के जाता है डिफ़िकल्टी के साथ, अपनी चिल्लाते हुए पूरा गला ड्राई हो जाता है पूरा दिन, लेकिन बच्चे को ये वाला फेस जो है ना उसका नहीं दिख रहा है। दूसरी बात, अगर हम गार्डनर की बात करें, उसके पूरे कपड़े गंदे हो चुके हैं इस डिफ़िकल्ट काम को करते हुए। उसकी पूरी तरह से बॉडी में तपते हुए सूरज से पसीना आ चुका है। उसकी लाइफ भी बहुत डिफ़िकल्ट है। वो चाहता तो ये लाइफ छोड़ के जा सकता था, लेकिन वो इसलिए नहीं जाता क्योंकि उसको पैसा कमाना है और ये पैसे उसके छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो खाने वाले हैं, इससे कोई भी चीज़ है। तो इसलिए गार्डनर का काम भी बड़ा ही टफ होता है। वॉचमैन चाहता तो वो भी आराम की नींद ले सकता था। जैसे बच्चा समझता है कि ये तो बड़ा एंजॉय कर रहा है, पूरी रात घूम के मज़े ले रहा है ना, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं। और बिल्कुल इसलिए नहीं है क्योंकि वॉचमैन को भी नींद आती है, वो भी इंसान है और वो भी सोना चाहता है, लेकिन उसकी ड्यूटी है, अगर वो ड्यूटी नहीं करेगा तो उसको जॉब से निकाल दिया जाएगा और उसके घर में जो बच्चे हैं उनको फिर कोई भी फ़ी, स्कूल फ़ी, बच्चों के लिए कपड़े वपड़े वो कहीं से नहीं मिलेंगे। सो, ये दो वेज़ हैं लाइफ को देखने के, दो वेज़ की परसेप्शन है। मैंने आपको कहा ना, जो सुबह में स्कूल की बेल बजती है वो बड़ी बुरी लगती है और शाम के टाइम वही बेल बड़ी अच्छी लगती है क्योंकि वो छुट्टी का टाइम होता है। So this was a beautiful poem written by Rabindranath Tagore, ठीक है, जिसने हमारा नेशनल एंथम जो है रविंद्रनाथ टैगोर साहब ने ही जो है वो लिखा है। तो चलिए अब बात करते हैं इस चैप्टर के क्वेश्चन एंड आंसर्स के बारे में, और बहुत सिंपल क्वेश्चन एंड आंसर से पहला है, you and your partner are you your partner and you may now be able to answer these particular questions. Who is the speaker in the poem and who are the people the speaker meets and what are they doing? The speaker in this poem is a school going child. Speaker जो है ये बात जो कर रहा है ये स्कूल जाता हुआ एक बच्चा है और वो किन किन लोगों से मिलता है। Every day he appears to meet the hawker selling bangles, उसको बैंगल सेलर का एक आदमी मिलता है, gardener digging away the garden and the watchman watching walking the street all the night. तीन चीज़ें, ठीक है, बहुत सिंपल सा है। दूसरा question, what wishes does the child child what wish does the child in the poem make? Why does the child wants to be a hawker, a gardener, a watchman? Pick out the lines in each stanza which tells us these answers. The little child is innocent. वो एक मासूम बच्चा है और उसे नहीं पता कि ज़िंदगी की हकीकत जो है वो क्या है। वो ये समझता है, he watch the people keenly around him, he is sick of checks on his movement. वो हमेशा से अपने स्कूल जाते हुए चेक्स, टाइम से स्कूल पहुंचना, टाइम से ये चीज़ दिखाना, उससे वो बड़ा परेशान है, ठीक है। And he wants to enjoy the same freedom as do the hawker, the gardener and the watchman. They do what they like, the child says. और चाइल्ड के मुताबिक वो ये समझ रहा है कि वो गार्डनर, वॉचमैन या हॉकर बनना चाहता है क्योंकि उसके मुताबिक वो अपनी ज़िंदगी अपनी मर्ज़ी से जी रहे होते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब इसमें जो लाइंस हमने सपोर्ट में लिखी है, I wish I were a hawker spending my day in the road and I wish I were a gardener digging away the garden, ठीक है। और तीसरी लाइन जो है, I wish I were a watchman walking the street all night.
So third verse is from the way the child envies the hawker, um, the gardener and the watchman, we can guess that there are many things that child has to do or must not to do. ठीक है, make a list of the do's and don'ts that the child does not like. The first line is done for you. जैसे do's है, child must come home at a fixed time. ठीक है, don'ts में आएगा the child must not get his clothes dirty in the dust. तो child को अपने बच्चे जो है no. Add the list into your complaints about the things you have to and must not do. ठीक है, तो इसमें अगर देख सकते हो डूज में आप ओबे हिज एल्डर्स, एल्डर्स को ओबे करना चाहिए, do his homework on regular basis, be truthful and honest, हमेशा से सच बोलना चाहिए और सच्चाई का साथ देना चाहिए। और कौन कौन से काम नहीं करना चाहिए, बी लेट फॉर स्कूल्स, ये कभी नहीं करना चाहिए। ये जंक फूड, जंक फूड बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। एंड बी र्यूड और इल मैनर्ड, और कभी भी बुरी तरीके से र्यूड रहना या इल मैनर्ड होना ये भी बिल्कुल अलाउड नहीं है। Question number 2, find out the different kinds of the work done by the people in your neighborhood. Make a different card for different kinds of work. You can make the card colorful with pictures of the persons doing the work. अब आपने क्या काम करना है, एक अपने नेबर में अगर कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई कारपेंटर है, कोई, कोई भी काम करता है, इन सारे लोगों के पिक्चर्स लेना है। और पिक्चर्स कब लेने हैं, बेसिकली उस टाइम पे कलेक्ट करना है, इनके बारे में लिखना है थोड़ा बहुत, या इनके बारे में हम एक परसेप्शन जो है हम बनाएंगे जिसमें हम इनकी फ़ोटोज़ लगाएंगे और वो फ़ोटोज़ जो काम करते हुए लगाएंगे। Activity to done by yourself, और यहाँ पे आप ध्यान रख सकते हैं कि आप खुद से कर सकते हैं। कुछ पिक्चर्स आपने कलेक्ट करनी है और आप इजीली इन पिक्चर्स को नोट डाउन भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे होता है हमारा ये पोम ख़त्म, और उम्मीद करते हैं कि आपको ये पोम जो है बड़े अच्छे से अब क्लियर हो चुका होगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने इस चैप्टर का पूरा थीम, चैप्टर की लाइंस और साथ में क्वेश्चन एंड आंसर्स का पीडीएफ आपको चाहिए तो आप इस प्यारे से स्कैनर को जो है स्कैन आउट मार सकते हैं और इजीली ये सारी चीज़ें आप अपने पास पीडीएफ में भी सेव रख सकते हैं। तो यहाँ पे होता है ये चैप्टर ख़त्म। नेक्स्ट चैप्टर है हमारा द डेजर्ट एनिमल्स, वो भी आपको बहुत जल्दी ही मिलेगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, जब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखें, एंजॉय करें और यूट्यूब चैनल jkbose फाउंडेशन को शेयर करते रहें और साथ में अपने दोस्तों को इसके बारे में इन्फॉर्म। मिलते हैं एक नए वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।